हेलो गाइस, नमस्कार, जोहार, सत श्री अकाल। Exam Fighter No 1 पर आप सभी का ग्रैंड वेलकम है और फिर से UGC NET paper 1 के क्लासेस में आप सभी का स्वागत है। और paper 1 आज थोड़ा स्पेशल है आप सभी के लिए क्योंकि Current Affairs है, है ना। Current Affairs आपसे पूछा जाता है। जैसा मैंने आपको कहा था क्लासेस में Unit 9 जो कि हमारा क्या है, Unit 9 people development and environment, लोग विकास और पर्यावरण, ये जो आपका Unit 9 है, यहां पर आपको जो भी कन्वेंशन हुए हैं, पर्यावरण सम्मेलन हुए हैं, वहां से प्रश्न आते हैं। अभी लेटेस्ट आपका नवंबर 2024 में, अभी 22 नवंबर तक जो कॉन्फ्रेंस चला, कोप चला, वही हमारा कोप 29। तो कोप 29 में बहुत एक इंपॉर्टेंट इश्यू है, इंडिया से जुड़ा हुआ इश्यू है, इंडिया से जुड़ा हुआ इश्यू है, मतलब आपके एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट। Current Affairs आपके जो पूछे जाएंगे यहां से आने के पूरे चांसेस, इसीलिए मैंने पहले कर दिया 2 नंबर पक्के, यहां से Current Affairs आएगा, कोप 29 से Current Affairs आएगा दिसंबर सेशन में, आपको मैं बता दूं। और कोप 29 से इसलिए आएगा क्योंकि इससे इंडिया रिलेटेड हो गया है। इंडिया ने बहुत कह सकते हैं अच्छा डिसीजन लिया है और इंडिया ने कह सकते हैं कि एक कह सकते हैं ठोस अपनी जो बुलंद आवाज होता है वो दुनिया को दिखाने का काम किया है। और इंडिया के साथ और भी कंट्री है, किस मैटर के बारे में बात करें उसके बारे में डिटेल डिस्कशन होगा। चलिए कोप 29 के बारे में बात करते हैं। यहाँ पे क्या Current Affairs क्वेश्चंस आपके लिए बनेगा, एक छोटा सा क्लास, शॉर्ट क्लासेस आप सभी के लिए। हालांकि इससे जुड़ा हमने क्लासेस फुल लेंथ क्लासेस कर लिया है, बस यहाँ Current Affairs के दृष्टिकोण से देखेंगे। तो देखिए कोप 29 एक्चुअली अभी चर्चा में क्यों है, क्यों इंपॉर्टेंट है आपके लिए, इसके बारे में कुछ पॉइंट टू पॉइंट हम लोग जान लेते हैं। फिर हम लोग जो सबसे बड़ा मैटर है जो न्यूज में बना हुआ है उसको हम लोग देखेंगे, इंडिया जिससे जुड़ा हुआ है वहां से प्रश्न आएंगे। जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र फ्रेमवर्क कन्वेंशन यानी यूएनएफसीसी के पक्षों का 29वां सम्मेलन, जिसको हम लोग क्या कहते हैं कोप 29, 11 नवंबर से 22 नवंबर 2024 तक बाकू जो कि अजरबैजान में आयोजित किया गया, आयोजित हो गया। आज हमारा तारीख कितना है, 25 नवंबर, तो ये खत्म हो गया। कहाँ हुआ? बाकू में। कब? 11 से 22 नवंबर अजरबैजान के बाकू शहर में। इसे जलवायु वित्त सीओपी, इसे जलवायु वित्त सीओपी नाम दिया गया है क्योंकि इसका मुख्य लक्ष्य इस बात पर सहमति बनाना है कि जलवायु संबंधी लागतों से निपटने में विकासशील देशों की मदद के लिए प्रतिवर्ष कितनी धनराशि खर्च की जानी चाहिए। ये जो कोप है ना, ये मुख्य रूप से फिनेंशियल कोप इसको कहा जाएगा, है ना, इसलिए इसका नाम ही दे दिया जलवायु वित्त कोप, क्योंकि इस जो ये जो कोप हो रहा है, ये जो सम्मेलन, इसका मुख्य उद्देश्य यही है कि जलवायु परिवर्तन से समस्या से निपटने के लिए जो विकासशील देश आगे आएंगे, विकासशील देश जो आगे बढ़ेंगे, तो उनको अपने यहाँ उन सभी चीजों पर रोक लगानी होगी जो कि जलवायु परिवर्तन के लिए उत्तरदायी है, है ना, पर्यावरण प्रदूषण के लिए उत्तरदायी है, यानी उसका आर्थिक जो प्रगति थी उस पर कह सकते हैं रुकावट आएगी। उस रुकावट को दूर करने के लिए जो विकासशील देश है उसको आर्थिक सहायता दिया जाना है विकसित देशों के द्वारा, एक फंड बनाकर। तो ये जो कॉप 29 है इसका मुख्य मकसद वही है कि किस प्रकार जलवायु वित्त का व्यवस्था किया जाए और जो खामियाजा भुगतना पड़ेगा विकासशील देशों को जलवायु परिवर्तन संबंधी शर्तों को मानने के एवज में उनको वित्तीय सहायता दिया जाए, है ना, ताकि जलवायु परिवर्तन की समस्या से निपटारा पाया जाए और उनकी अर्थव्यवस्था भी कह सकते हैं नीचे ना जाए। तो इसलिए इसका नाम है जलवायु वित्त सीओपी। जलवायु वित्त सीओपी कौन सा कॉप को कहा जाता है? तो कॉप 29 को, ठीक है, ये भी आप समझ सकते हैं। इसमें जो मुख्य एजेंडा क्या था, मुख्य एजेंडा मैंने पहले कह दिया, इसका नाम ही दे दिया है जलवायु वित्त। तो जलवायु वित्त इसका मुख्य एजेंडा है। मुख्य एजेंडा था कि नया सामूहिक परिमाणित लक्ष्य, न्यू कलेक्टिव क्वांटिफाइड गोल, जो वर्तमान 100 बिलियन अमेरिकी डॉलर है, अभी विकासशील देशों को 100 बिलियन अमेरिकी डॉलर दी जाती है प्रति वर्ष, प्रति वर्ष जलवायु परिवर्तन संबंधित समस्याओं से निपटारा के लिए। धनी राष्ट्र यानी विकसित राष्ट्र इस लक्ष्य को पूरा करने में संघर्ष करते हैं, जिसके कारण जलवायु संवेदनशील देशों में अविश्वास पैदा होता है। अविश्वास पैदा होता है विकासशील, संवेदनशील यानी विकासशील देशों के बारे में कहा जा रहा है। आगे बढ़ते हैं। अब इसीलिए कि जो वित्त दिया जाएगा, जो कह सकते धन दिया जाएगा, उसको क्या कहा जाता है, नया नाम क्या दिया उसे, नया सामूहिक परिमाणित लक्ष्य। इसी को शॉर्ट में कहते हैं एनसीक्यूजी। शॉर्ट में क्या बोलते हैं इसको, एनसीक्यूजी। तो ये क्या है, नया सामूहिक परिमाणित लक्ष्य पेरिस समझौते का एक प्रमुख तत्व है। ये भी पेरिस समझौता से हुआ है। और पेरिस समझौता कब हुआ है, 2015 में। पेरिस समझौता कब हुआ था, 2015 में। और बताते चले आपको, जलवायु परिवर्तन संबंधी जितने भी कॉन्फ्रेंस सम्मेलन हुए हैं उसमें अगर सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पूछा जाएगा तो पेरिस जलवायु समझौता सबसे महत्वपूर्ण है, जो 2015 में अपनाया गया था। तो ये जो व्यवस्था है एनसीक्यूजी, जिसको कहते हैं सामूहिक परिमाणित लक्ष्य, ये यहीं से लिया गया है। इसमें क्या कहा गया है कि विशेष रूप से इसका उद्देश्य क्या है, विकासशील देशों को उनके जलवायु संबंधी कार्यों में सहायता देने के लिए, हेल्प करने के लिए एक वित्तीय लक्ष्य निर्धारित करना है। एक वित्तीय लक्ष्य निर्धारित करना, कितना उनको देने से ये समस्या निपट जाएगा। तो लक्ष्य तय किया गया है। पहले कितना था, 100 बिलियन डॉलर। अभी देखिए ये करंट न्यूज आप देखे होंगे समाचार पत्रों में, कि 100 डॉलर था, अब उसको कह सकते हैं 100 अरब डॉलर को बढ़ाकर कितना देने का प्रयास किया गया है, ऑफर कितना किया गया विकासशील देशों को, 300 अरब डॉलर, 300 अरब डॉलर देने की अभी यहाँ पर बात चल रही है। लेकिन भारत ने, हेडिंग में देखिए, भारत ने 300 अरब डॉलर के जलवायु पैकेज को किया खारिज, कहा कि नहीं होगा इसमें, ये बहुत कम है, डिमांड कितना है तो अभी हम लोग बात करते हैं, और इसको दिया कितना है, लग रहा है कि बहुत बड़ा अमाउंट है हमारे आपके लिए, बाप इतना सारा अमाउंट 300 अरब अमेरिकी डॉलर, उसको फिर रुपीस में आप 82 से गुना कर दीजिए, इतना रुपया हो जाएगा, बहुत होता है। लेकिन नहीं, बहुत सारे देश भी तो हैं, 193 कंट्री हैं, उसमें 37 कंट्री विकासशील विकसित देशों में है, बाद बाकी सभी विकासशील देशों में, उतने सारे कंट्रीज में उसका डिस्ट्रीब्यूशन होगा, और इंडिया जैसा उसमें बड़ा कंट्री भी शामिल है। इसीलिए कहा कि इस राशि को बढ़ाया जाए, कितना मांगा है और कितना दिया, अभी आपको पता है, सारा ए टू जेड मिलेगा। तो कोप 29 के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। ये कहाँ हुआ? बाकू अजरबैजान में। ये सम्मेलन कहाँ हुआ? बाकू अजरबैजान में हो रहा है। इसमें क्या हुआ ना, भारत ने ग्लोबल साउथ के लिए 300 अरब डॉलर के मामूली जलवायु वित्त पैकेज को खारिज कर दिया। ग्लोबल साउथ किसको बोलते हैं? विकासशील देशों को ग्लोबल साउथ नाम दिया गया है, है ना। कहा कि सीओपी यानी कोप 29 अध्यक्ष और संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन कार्यालय ने उसे अपनी आपत्तियां दर्ज करने का मौका दिए बिना ही इस समझौते को जबरन पारित करा दिया। यानी भारत का कहना है कि हम लोगों को पक्ष रखने का मौका ही नहीं दिया और इसे जबरन पारित करा दिया गया, पारित करा दिया, इसलिए हम लोग इसको एक्सेप्ट नहीं करेंगे। ग्लोबल साउथ का संदर्भ दुनिया के कमजोर या विकासशील देशों से है। तो ग्लोबल साउथ का संपर्क क्या हो गया? दुनिया में जो विकासशील देश हैं, जो अभी डेवलपिंग कंट्री है या जो कह सकते हो अविकसित देश है, उनको कहा जाता है हमारा ग्लोबल साउथ। तो ग्लोबल साउथ कंट्री में हमारा इंडिया भी उसी में आता है। तो यहाँ पर क्या हुआ, जो कह सकते हैं जबरदस्ती पारित कर दिया गया, इनसे सलाह नहीं ले गया, तो उस बात को लेकर भारत ने मुद्दा बनाया और भारत के साथ और भी देश शामिल हो गए, है ना। इसने कहा कि नहीं, हम लोग भी भारत के साथ हैं। कौन कौन देश, जिसमें कभी नाइजीरिया हो गया, छोटा सा कंट्री हमारा नाइजीरिया, मलावी, बोलीविया, इन सबने भारत का समर्थन किया। इसके अलावा और भी देश है, कौन चाहेगा कि राशि ना बढ़े, क्योंकि उसमें सबका हिस्सा है। और ये जो 100 अरब डॉलर था ये 2009 में था और अभी 2024 हो गया है। परिस्थितियां कितनी बदली है, तो सिर्फ तीन गुना बढ़ाने से तो नहीं चलेगा ना। जिस प्रकार से महंगाई बढ़ा है, जिस प्रकार से सभी चीजों के दाम बढ़े हैं, तो अभी इतना समय हो गया 2009 और 2024 है, तो तीन गुना से तो काम चलेगा नहीं। तो भारत का डिमांड कितना है और सब कंट्री का डिमांड कितना है, उस पर हम लोग बात करते हैं। एक जलवायु परिवर्तन पर चर्चा का मंच है कोप। कोप के बारे में बता लिया आपको, यहाँ पर विशेष कुछ बताने को है नहीं, हमने स्पेशल क्लासेस इसके बारे में तीन चार क्लासेस कर चुके हैं।
तो कोप 29 की बैठक में जारी ड्राफ्ट के मुताबिक 2035 तक विकसित देश हर साल विकासशील देशों को 300 अरब अमेरिकी डॉलर देंगे। फिलहाल कोप 29 में जो प्रस्ताव पारित हुआ है उसमें क्या कहा गया है, 2035 तक, यहां भी प्रश्न आएगा कि कोप 29 में किस साल तक प्रतिवर्ष 300 अरब अमेरिकी डॉलर विकासशील देशों को देने का लक्ष्य लगा रखा गया है, तो 2035 तक। या प्रश्न यह भी पूछा जाएगा विकासशील देशों को प्रतिवर्ष कितना अरब डॉलर कोप 29 के तहत मिलना, का मिलने का देने का प्रस्ताव पारित हुआ है, तो 300 अरब अमेरिकी डॉलर। तो दो प्रश्न यहाँ पर ईयर पूछा जाएगा वो भी, और कितना दिया जाएगा ये भी। पिछला ड्राफ्ट 250 अरब डॉलर का था जिसे अस्वीकार कर दिया गया, इसे बढ़ाकर फिर 300 अरब डॉलर कर दिया गया था। 22 नवंबर को यह समाप्त हो गया, लेकिन यहाँ पर कोई भी फैसला नहीं हुआ। अब देखिए इनका डिमांड कितना है इन लोगों का। इन लोगों का कहना है हम लोगों को 1.3 लाख, 1.3 लाख करोड़ इनको चाहिए। कितना? 1.3 लाख करोड़ अमेरिकी डॉलर चाहिए। डिमांड कितना है? 1.3 लाख करोड़ अमेरिकी डॉलर इनका डिमांड है विकासशील देशों का। मिला कितना? 300 अरब अमेरिकी डॉलर। तो काफी कम है, जो डिमांड है उससे काफी कम है। इसीलिए कम से कम इनका कहना है कि सम्मान राशि होनी चाहिए जो कि कम से कम बीच का रास्ता, बीच का रास्ता निकलना चाहिए। तो बहुत ही कम हो गया, इसलिए भारत ने इसे अस्वीकार कर दिया। इसीलिए इंपॉर्टेंट है करंट के लिए कि भारत इससे जुड़ा हुआ है और इसको खारिज करने में भारत आगे है, है ना, सबसे आगे भारत ने सबसे पहले इसका विरोध किया, इसीलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। यहाँ से दो प्रश्न पूछ सकता है आपसे कि पहला, भारत ने कितने अरब अमेरिकी डॉलर के जलवायु पैकेज को खारिज कर दिया, तो 300 अरब डॉलर के। और कोप 29 कहाँ आयोजित किया गया, तो बाकू, बाकू कहाँ, अजरबैजान में। प्रश्न ये आ सकता है कि कोप 29 में प्रति वर्ष विकासशील देशों को 300 अरब अमेरिकी डॉलर दिए जाने का प्रस्ताव पारित किया गया, यह राशि किस साल तक दी जाएगी, तो 2035 तक। ये 3 से 4 प्रश्न यहाँ पर बनेंगे और निश्चित ही ये प्रश्न आपके लिए इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आएंगे तो 2 नंबर आपके यहाँ से पक्के हो जाएंगे। चलिए इस क्लासेस में इतना ही, ये शॉर्ट क्लासेस थे आप सभी के लिए। कल फिर मिलते हैं एक नई क्लासेस में UGC NETJRFBETJET Paper 1 के लिए। जय हिंद, जय भारत।